आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बॉलीवुड के नवाब Saif Ali Khan की 10 सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मूवीज के बारे में और जानेंगे उनका बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन। तो आप लोगों का ज्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर 10 बुलेट राजा, रिलीज 29 नवंबर 2013। मूवी में Saif Ali Khan, जिम्मी शेरगिल, विद्युत जामवाल, सोनाक्षी सिन्हा, चंकी पांडे और रवि किशन ने मूवी में अहम किरदार निभाए थे। मूवी का बजट है 50 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 40 करोड़ और यह एक फ्लॉप मूवी थी। नंबर 9 तारा रमपम, रिलीज 27 अप्रैल 2007। मूवी में Saif Ali Khan और रानी मुखर्जी ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी की बजट थी 28 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 38 करोड़ और यह एक सेमी हिट मूवी है। नंबर 8 एजेंट विनोद, रिलीज 23 मार्च 2012। मूवी में Saif Ali Khan और करीना कपूर ने अहम किरदार निभाए थे। मूवी की बजट थी 55 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया 43 करोड़ और यह एक फ्लॉप मूवी है। नंबर 7 फैंटम, रिलीज 28 अगस्त 2015। मूवी में Saif Ali Khan और कैटरीना कैफ ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी का बजट है 70 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 54 करोड़ और यह एक फ्लॉप मूवी थी। नंबर 6 रेस, रिलीज 21 मार्च 2008। मूवी में Saif Ali Khan, अनिल कपूर, अक्षय खन्ना, कटरीना कैफ, बिपाशा बसु और समीरा रेड्डी ने अहम भूमिका निभाई थी। मूवी की बजट है 46 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 103 करोड़। यह एक सुपरहिट मूवी थी। नंबर 5 हमस्कल, रिलीज 20 जून 2014। मूवी में Saif Ali Khan, रितेश देशमुख, तमन्ना भाटिया, बिपाशा बसु और ईसा गुप्ता ने अहम भूमिका निभाई थी। मूवी का बजट था 64 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 86 करोड़। यह एक एवरेज मूवी थी। नंबर 4 लव आजकल, रिलीज 31 जुलाई 2009। मूवी में Saif Ali Khan और दीपिका पादुकोण ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी की बजट थी 35 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 120 करोड़। यह एक सुपरहिट मूवी थी। नंबर 3 कॉकटेल, रिलीज 13 जुलाई 2012। मूवी में Saif Ali Khan, दीपिका पादुकोण और डायना पेंटी ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी की बजट है 35 करोड़। मूवी ने कलेक्शन किया 127 करोड़ और यह एक सुपरहिट मूवी थी। नंबर 2 रेस 2, रिलीज 25 जनवरी 2013।
मूवी में Saif Ali Khan, जॉन अब्राहम, अनिल कुमार और दीपिका पादुकोण ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी की बजट थी चौरानवे करोड़। मूवी ने कलेक्शन की एक सौ बासठ करोड़। यह एक हिट मूवी थी। नंबर एक विक्रम वेधा। रिलीज 30 सितंबर 2022। मूवी में Saif Ali Khan और ऋतिक रोशन ने लीड रोल प्ले किए थे। मूवी की बजट थी 135 करोड़। मूवी ने कलेक्शन की 100 करोड़ और यह एक फ्लॉप मूवी है।